Hi friends, कैसे हैं आप सब? आप सभी का बहुत वेलकम है s.a. classes में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है the inter state migrant workman regulation of employment and condition of service act 1979, जिसे हम शॉर्ट में कहते हैं ISMW act, ISMW यानी कि the inter state migrant workman. दोस्तों, इस एक्ट में हम जानेंगे वर्कमैन के बारे में। वर्कमैन जो एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं काम के तलाश में, ठीक है। दोस्तों, इस एक्ट को हिंदी में कहते हैं अंतर्राज्यीय प्रवासी कर्मकार नियोजन का विनिमय और सेवा शर्त अधिनियम उन्नीस सौ उन्यासी। तो ये एक्ट किस मिनिस्ट्री के अंदर है? Ministry of labour and employment. और ये एक्ट इन्फोर्स्ड हुआ था 2 अक्टूबर 1980, 1980 से। क्यों आया था ये act? To overcome temporary shortage of skilled worker. Skilled worker का शॉर्टेज हो गया था स्टेट में, उसे ओवरकम, उसे फुलफिल करने के लिए एक्ट आया था। इस एक्ट में टोटल 7 चैप्टर्स हैं जो कि डिवाइड है 36 सेक्शंस में। बहुत ही छोटा सा एक्ट है लेकिन बहुत ही समझने वाला एक्ट है। तो माइग्रेंट वर्कमैन अगर आप बोली से नहीं समझ पाएँ तो आई होप कोरोना के टाइम पे हम सब ने देखा था कि वर्क, वर्कर्स लोगों को कितनी प्रॉब्लम्स, कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा था जब उन्हें कोई गाड़ी नहीं मिल रही थी और उन्हें एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ रहा था, वो भी पैदल चलकर। तो ये सीन हमारे आँख में है और मुझे नहीं लगता ये सीन हमारे आँख से कभी भी जाएगा। तो ये क्या हो रहा था? तो जो वर्कर एक जगह से दूसरे जगह काम पे गए थे वो वापस अपने घर लौट रहे थे। तो वर्कर को एक जगह से दूसरे जगह जाने की ज़रूरत ही क्यों पड़ी? उन्हें अपने जगह, अपने स्टेट में काम क्यों नहीं मिला? या फिर अगर उन्हें एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ा तो इसके पीछे का रीज़न क्या था? यही देखते हैं हम इस एक्ट में। तो एक्ट शुरू करने से पहले थोड़ा इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि ये एक्ट क्यों आया, इस एक्ट के पीछे की क्या हिस्ट्री है। तो जैसा कि हम जानते हैं, किसी को भी पसंद नहीं होगा, लोगों को यही नहीं पसंद होता है कि वो सुबह उठकर अपने घर से बाहर जॉब पर जाएं। तो किसी को ये कैसे पसंद हो सकता है कि वो काम के लिए अपना घर, अपना जगह छोड़कर जाए? वो अलग बात है, बहुतों को घूमने का मन होता है, लेकिन मजबूरी में अगर किसी को जाना पड़े तो ये अवस्था सिर्फ वो ही समझ सकते हैं जिन्हें जाना पड़ता है। तो उन्हें क्यों जाना पड़ता है? मेनली इसका रीज़न है फूड, क्लोथिंग, हाउस, और इसके साथ और भी रीज़न है, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होता है अपने फैमिली की देखभाल करना। उसके लिए एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ता है क्योंकि अपने स्टेट में काम नहीं मिल पाता। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर किसी फैमिली में बहुत सारे लोग हैं तो वहाँ पर माइग्रेशन करना नॉर्मल है, लेकिन अगर किसी फैमिली में बहुत कम लोग हैं, न्यूक्लियर फैमिली है, छोटी फैमिली है और वहाँ पे अगर वर्कर माइग्रेट करते हैं तो ये रीज़न होता है लोनलीनेस का, अकेलेपन का। दोस्तों, लोगों को एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ता है, इसके रीज़न है अपने नीड्स को पूरा करना। नॉर्मल सी बात है, अपने स्टेट में काम नहीं मिल रहा तो दूसरे स्टेट काम के तलाश में जाना पड़ता है। ये हम सब देखते हैं कि जब हम अपने घर के आसपास देखते हैं जो ऊंची ऊंची बिल्डिंगें बन रही है, वहाँ पे लोग काम कर रहे हैं, चाहे कितनी ही गर्मी हो, हीट वेव हो, कितना ही ठंड हो, जो भी हो, उन्हें काम करना ही पड़ता है। सो, बहुत ही ज़्यादा रिस्की जॉब होता है, इंडस्ट्रियल एक्सीडेंट्स का ख़तरा रहता है, केमिकल के जगह पे हैजर्ड्स केमिकल जो होते हैं वहाँ पे काम करना पड़ता है उन्हें, उनका लॉन्ग वर्किंग आवर होता है। लॉन्ग वर्किंग आवर कितना होता है ये हम सबने देखा है कि वो लोग सुबह से लग जाते हैं और शाम तक काम करते ही रहते हैं। बहुत ही ज़्यादा अनहाइजेनिक कंडीशन होता है उनके लिए। तो बेसिकली ये बहुत ज़्यादा हाई रिस्की काम करते हैं और सबसे बड़ी बात उन्हें उतना पैसा भी नहीं मिलता जिसके लिए वो अपना स्टेट एक जगह से दूसरी जगह छोड़ कर आएँ, तो भी उन्हें माइग्रेट करना पड़ता है, एक जगह से दूसरे जगह जाना पड़ता है। सो बेसिकली एक स्टेट में जब वर्कर्स की शॉर्टेज होती है तो उन्हें दूसरे स्टेट से बुलाया जाता है। सो, इसी के लिए ये एक्ट आया कि अगर एक स्टेट से दूसरे एक्ट अगर वर्कर जा रहे हैं तो ये ज़रूर ध्यान में रहे कि जिस स्टेट से वो आ रहे हैं उस स्टेट में वर्कर की शॉर्टेज ना हो, मतलब एक स्टेट में वर्कर फुलफिल हो उसके बाद वो दूसरे स्टेट के लिए जाएं। दोस्तों, वर्कर भी क्यों एक जगह से दूसरे जगह चल जाते हैं, क्योंकि उन्हें अपने स्टेट में बहुत कम पैसा मिलता है और दूसरे स्टेट में उन्हें ज़्यादा मिलता है, तो वो इसी के लिए चल जाते हैं कि अगर हम यहाँ काम करेंगे इससे अच्छा हम कोई दूसरी जगह पे काम करते हैं। तो इन्हीं सब के लिए आया इंटर स्टेट माइग्रेंट वर्कमैन। दोस्तों, सिर्फ एक स्टेट से दूसरे स्टेट ही नहीं जाते हैं वर्कर, सिर्फ इंडिया में ही नहीं होता है माइग्रेशन, माइग्रेशन बाहर देश में भी होता है, जैसे कि अरब देशों में, सऊदी अरबिया में। तो हम लोग ये सब सुन रखे हैं और हम जानते भी हैं, हमारे आसपास के लोग गए भी हैं, हमें ये चीज़ पता भी है। लेकिन इस एक्ट में यही बताया गया है कि कैसे भी करके वर्कर्स को रोका जाए और वो अपने जगह काम करें, और अगर उन्हें जाना पड़ रहा है किसी मजबूरी वश तो उनके साथ कुछ गलत बिहेव ना हो, और ये ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है प्रिंसिपल एम्प्लॉयर की, ऑक्यूपायर की, उनके कॉन्ट्रैक्टर की। तो ये सब क्या है, अब इस एक्ट में हम पूरे डिटेल्स में चलते हैं। सो दोस्तों, सेक्शन वाइज सेक्शन मैं आपको अब आगे समझाती हूँ। सबसे फर्स्ट मिनिस्ट्री हमने देखा, अब हम देखते हैं एप्लीकेबिलिटी, ये एक्ट कहाँ कहाँ एप्लीकेबल है। तो एवरी इस्टेब्लिशमेंट, हर वो इस्टेब्लिशमेंट जहाँ पर, या फिर हर कॉन्ट्रैक्टर, एवरी इस्टेब्लिशमेंट या कॉन्ट्रैक्टर, एवरी कॉन्ट्रैक्टर जिसने, जिसके यहाँ पाँच या उससे ज़्यादा ISMW यानी कि इंटर स्टेट माइग्रेंट वर्कर, पाँच या उससे ज़्यादा वर्कर अगर काम किए हैं पिछले बारह महीने में किसी भी एक दिन, तो वो कॉन्ट्रैक्टर या वो इस्टेब्लिशमेंट इस एक्ट के अंदर कवर्ड हो गए और उन्हें इस एक्ट को फॉलो करना पड़ेगा। अब हम देखते हैं डेफिनेशंस।
सबसे फर्स्ट डिफिनीशन है टू सबसेक्शन ए में अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट। तो हर अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट जहाँ पे industry carried by central government, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट उस इंडस्ट्री को चला रही है तो वहाँ पर सेंट्रल जो अपने ऑफिसर रखेंगी वो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट सेंट्रल के होंगे। जैसे कि किस किस इंडस्ट्रीज़ में सेंट्रल गवर्नमेंट अपने ऑफिसर रखती हैं, तो railway, port, major port, mine, oil field, insurance, banking field, इन सब में सेंट्रल गवर्नमेंट अपने ऑफिसर रखती है तो वो सेंट्रल के अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट होंगे। और इन सब को छोड़कर जो अदर होते हैं वो स्टेट गवर्नमेंट रखती है, तो वहाँ पे स्टेट के अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट होंगे इन सब फील्ड को छोड़कर। फिर नेक्स्ट है टू सबसेक्शन बी में कॉन्ट्रैक्टर। सो कॉन्ट्रैक्टर इस एक्ट में सबसे इम्पोर्टेंट भूमिका अदा करते हैं। तो कॉन्ट्रैक्टर कौन है? एजेंट, एम्प्लॉई, सरदार, खातादार, हु रिक्रूट्स या सप्लाई वर्कमैन, जो भी वर्कमैन को रिक्रूट करते हैं यानी कि अपॉइंट करते हैं और सप्लाई करते हैं, दूसरे किसी को सप्लाई करते हैं वर्कमैन एक स्टेट से दूसरे स्टेट, तो वही होते हैं contractor. Two subsection G principal employer. Principal employer कौन होते हैं? सो गवर्नमेंट के लिए, फॉर गवर्नमेंट, लोकल अथॉरिटी, इन सब के लिए जो इनके हेड ऑफ द डिपार्टमेंट होंगे वो इनके प्रिंसिपल एम्प्लॉयर होंगे। फॉर फैक्ट्री या माइन, फैक्ट्री या माइन के लिए उनके ओनर, ऑक्यूपायर, मैनेजर, ये सब जो होंगे वो इनके प्रिंसिपल एम्प्लॉयर कहलाएंगे। और इन सब को छोड़कर और जो फील्ड है वहाँ पे जो भी पर्सन सुपरवाइजन के लिए रिस्पॉन्सिबल होंगे वो वहाँ के प्रिंसिपल एम्प्लॉयर होंगे। नेक्स्ट है two subsection J workman. Workman कौन होते हैं? जो इंटर स्टेट माइग्रेंट वर्कमैन है, तो वर्कमैन में कौन आते हैं? तो skilled, semi skilled, unskilled, manual जो हाथ से काम करते हैं, सुपरवाइजरी लेवल पे, टेक्निकल, क्लरिकल, ये सब जो काम करते हैं ये सब वर्कमैन में इंक्लूड होंगे। डज नॉट इंक्लूड, क्या वर्कमैन में इंक्लूड नहीं होंगे? तो जो भी लोग मैनेजेरियल या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे काम करते हैं वो वर्कमैन में इंक्लूड नहीं होंगे। और सुपरवाइजरी लेवल पे जो ड्रॉ कर रहे हैं एक्सीडिंग 500 पर मंथ या फिर पर एक्सरसाइज, यानी सुपरवाइजरी लेवल पे जो है वो वर्कमैन के अंदर कवर्ड हैं, लेकिन ऐसे सुपरवाइज़र जो ड्रॉ कर रहे हैं, पैसे निकाल रहे हैं 500 पर मेंसम, यानी कि पार 500 हर मंथ या फिर हर एक्सरसाइज, हर काम के हिसाब से, सो जो 500 से ज़्यादा ड्रॉ कर रहे हैं वो सुपरवाइजरी लेवल पे आ जाएंगे और वो इसमें इंक्लूड नहीं होंगे, लेकिन जो 500 से कम कर रहे हैं वो फिर वर्कमैन में इंक्लूड हो जाएंगे। सो दोस्तों, ये आज की क्लास के लिए मैंने आपको इतना टॉपिक कवर कराया है। अभी आप जुड़े रहिए क्योंकि हम पूरी एक्ट कवर करेंगे पार्ट बाय पार्ट। मैं बहुत ही जल्दी पार्ट में सब फिनिश करने की कोशिश करूँगी। सो दोस्तों, आज का आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन का आंसर आप मुझे comment करके बताइए। अगर आपने अच्छे तरीके से पूरा एक्ट कवर किया है तो आपको आंसर ज़रूर आएगा, और अगर आंसर नहीं आ रहा है मतलब आपने कॉन्सेंट्रेट होकर वीडियो नहीं देखा तो आप फिर से एक बार देख लीजिए। सो, दोस्तों इस पार्ट में इतना ही। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए, इससे रिलेटेड और भी चैप्टर के नोट्स चाहिए तो आप हमें Whatsapp पे मैसेज कर सकते हैं। आपको Whatsapp नंबर की इन्फॉर्मेशन नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो के नीचे मिल जाएगी। ओके, आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो Like comment करना ना भूलें। हमें comment करके ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसी लग रही है। अगर आपको कुछ सजेशन देनी है तो आप प्लीज़ आप दे सकते हैं, यू आर मोस्ट वेलकम. कोई एक्ट की वीडियो चाहिए तो आप हमें वो भी बता सकते हैं। चैनल को ज़रूर subscribe कर दें क्योंकि अभी इससे रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोज़ आएंगे और इसके एमसीक्यूज़ भी मैं आपको दूंगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू। नेक्स्ट पार्ट में अब हम इसके आगे प्रोसीड करेंगे।